Hello everyone, welcome to my YouTube channel. देखिए फ्रेंड, आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए फिर से वही बेबी कुर्ती जो कि मेरे चैनल पर पहले से अपलोडेड है। ये देखिए, इसमें कुछ मेरे फ्रेंड्स के काफ़ी कमेंट आ रहे हैं जो कि काफ़ी कंफ्यूज हैं, तो उसी को क्लियर करने के लिए मैंने ये वीडियो बनाई है और साथ ही इस फ्लावर का ग्राफ बताने के लिए कि ये फ्लावर किस तरह से मैंने बनाया है। तो आप देखिए, इसके इसमें मैंने कोई भी बॉर्डर नहीं दिया है, आप देख सकते हैं। इसमें किसी भी बस ये दो सिलाई हमने ये यहाँ पर इस तरह से एक सीधे एक उल्टे की की है ताकि ये हमारा सीधा जो हमने बुना है ये मुड़े नहीं। बाद में सिर्फ क्रोशिया से हमने इसकी ये इस तरह से ये दिया है। ये देखिए, ये कुर्ती लुक में है, एज अ टॉप नहीं है, इसीलिए हमने यहाँ पर इसके चाक भी खोले हैं। अगर आप कुर्ती लुक में ही बना रहे हैं तो इसके ये चाक ज़रूर खोलिए। और ये सिर्फ क्रोशिया वर्क से एक कंगूरा सा बनाया गया है। देख सकते हैं इसमें किसी भी तरह का बॉर्डर नहीं है। मैं स्क्रीन पे क्लियरली आपको दिखा रही हूँ, इसमें किसी भी तरह का बॉर्डर नहीं है। पहले ये दो सिलाई करने के बाद पूरी कुर्ती तैयार कर ली गई है, स्टिच कर ली गई है, उसी के बाद इसके ये क्रोशिया वर्क से इसके कंगूरे बनाए हैं। और ये सिर्फ नीचे ही नहीं किया है, आप ये देखिए इसी तरह का कंगूरा वर्क इसकी स्लीव्स पे भी किया गया है और यही कंगूरा वर्क इसके नेक पर भी है। ये देखिए, बिल्कुल इसको एक रेडीमेड लुक देने के लिए ये सब एफर्ट डाले गए हैं, तो बहुत ही प्यारी कुर्ती लगती है। ये देखिए, तो इसमें यहाँ पर ये हमने दो फ्लावर दिए हैं और दो बार इस तरह से ये जाली दी है। अगर आप इसका मेजरमेंट जानना चाहते हैं तो मेरे चैनल पर पहले से इसकी वीडियो है, लेकिन अगर फिर भी आपको वीडियो नहीं मिलती है तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दे दूंगी। अभी वीडियो लास्ट होगी तो लास्ट में मैं एंड स्क्रीन पर भी इसकी एक वीडियो लगा दूंगी, तो इसकी एक वीडियो शेयर कर दूंगी। तो ये आप ये देखिए इसका स्लीव्स पे और यहाँ पर ये फ्लावर वाला पैटर्न दिया गया है और आपको मैंने दिखाया था कि इसकी बैक बिल्कुल प्लेन है। ये देखिए, और साथ में देखिए आपके इसके पॉकेट भी जो हमने इस तरह से यहाँ पर ये छोड़ी है, तो हमने इस पॉकेट पर भी इस तरह से यहाँ पर ये क्रोशिया वर्क दिया है। बैक इसकी बिल्कुल ही प्लेन है और पॉकेट भी इसकी देखिए देखिए बिल्कुल ही अलग से बनाकर इसमें अटैच की गई है। आप ये किसी भी स्वेटर में इस तरह से ये पॉकेट अटैच करके लगा सकते हैं, जो कि आपकी स्वेटर बिल्कुल तैयार हो गई हो। तो देखिए ये मैंने फाइनल लुक आपको इसका शेयर कर दिया है कि ये फाइनल लुक में किस तरह से दिख रही है।
तो अब मैं आपसे शेयर कर देती हूँ इसका ग्राफ। तो ये देखिए, ये इसका ग्राफ है, ये वाले फ्लावर का। इस तरह से ये यहाँ पर ये पूरे ग्राफ की उस दिया है। आप चाहें तो इसका इस तरह से स्क्रीनशॉट ले लीजिए। मैं थोड़ी देर स्क्रीन पर इसको रोक देती हूँ और उसके बाद आप जूम आउट करके इसको इजीली डाल सकते हैं। तो ये देखिए, और ये वाले ये जो फ्लावर है ये हमने यहाँ पर यूज़ किए हैं, ये इस जगह पर और स्लीव्स में भी देखिए। लेकिन फिर भी अगर आप बिगनर्स हैं और इसी तरह की कोई कुर्ती बनाना चाह रहे हैं, आपके पास बेस्ट ऑप्शन ये है कि आप इसी तरह के फ्लावर पूरी ऑल ओवर कुर्ती में बना लीजिए। तो ये कुर्ती एक बिल्कुल ही यूनिक कुर्ती बनकर आएगी अगर आप इस तरह के फ्लावर पूरी ही कुर्ती में बनाते हैं। I hope आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गई हो कि आप ये फ्लावर कैसे बनाएं। और सभी मेरे से पूछ रहे थे कि आप ये कैसे बताएंगे, तो मैं ये कम्युनिटी में शेयर भी किया मैंने, पर शायद आप लोगों तक नहीं पहुंच पाया। कमेंट फिर भी कंटिन्यू आ रहे थे कि प्लीज़ मैम ग्राफ बताइए, तो इसीलिए मैंने एक छोटी सी वीडियो इसी के ऊपर बनाई कि ताकि आप तक की ग्राफ की वीडियो पहुंच सके। सो फ्रेंड्स, I hope आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई हो। सो फ्रेंड्स, अगर आप इसी तरह की अच्छी अच्छी सी वीडियो देखना चाहते हैं, प्यारे प्यारी सी कुर्ती देखना चाहते हैं, तो मेरे चैनल पर बने रहिए। I hope friend आपको वीडियो पसंद आई हो। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरी सभी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलती हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।